तो हम फोर्टीन नवंबर 1978 की मुरली रिवाइज कर रहे थे। तो बाप दादा कह रहा था कि अपनी अवस्था को चेक करने से मालूम पड़ जाता है कि हम आदि से आने वाले, मध्य में आने वाले हैं या लास्ट में आने वाले हैं। तो बाप दादा कह रहा था, बहुत बातें बाप दादा ने सुनाए तो है, आप प्रैक्टिकली हम हमें करना चाहता है, उनका संप, संपन्न और स्वरूप बनना देखना चाहता है। तो वहाँ वो मुरली फिनिश हो गई है, आज नया मुरली है। तो आज का व्यक्त मुरली का डेट है ट्वेंटी सेवेंथ नवंबर 1978। तो मुरली का हेडिंग है, अल्पकाल के नाम और मान से न्यारे ही सर्व के प्यारे बन सकते हैं। जो नाम और मान से न्यारे हैं वही सर्व के प्यारे बन सकते हैं। तो बाप दादा कहते हैं, सदाकाल के लिए इच्छा मात्रम अविद्या बनाने वाले बाप दादा बोले। आज बाप दादा विशेष बच्चों से मिलन मनाने आए हैं। जैसे बच्चे निरंतर योगी हैं, जैसे बच्चे निरंतर योगी हैं, अर्थात बाप के स्नेह के सागर में सदा लवलीन है, ऐसे ही बाप भी बच्चों के स्नेह में निरंतर बच्चों के गुणगान गाते हैं, गुण गाते हैं। हर बच्चे की गुणमाला और हर बच्चे के श्रेष्ठ चरित्र के चित्र बाप दादा के पास है। बाप दादा के पास बहुत बड़ा, बहुत सुंदर चैतन्य मूर्तियों का मंदिर कहो व चित्रशाला कहो, सदा सामने है। क्योंकि बाबा अपने कार्य कहाँ तक आया, बच्चा कहाँ तक रेडी है, ये सब देखते हैं। तो बाप दादा के पास बाबा कहता, हम सब बच्चों का चित्रालय है। हर एक का चित्र और माला सदा बाप देखते रहते हैं, क्योंकि बाबा कंपेयर करते हैं समय से, हम कितना दूर हैं, मेरा कार्य कब संपन्न होगा, ये सब बाप दादा देखते हैं।
तो किन्हों की माला बड़ी है, किन्हों की छोटी है। तुम सबको तो एक बाप को याद करना पड़ता है। बाप दादा को सर्व बच्चों को याद करना पड़ता है, एक को भी भूल नहीं सकते। तो बाप दादा क्या कहते हैं, एक बच्चे को भी बाप दादा भूलते नहीं हैं, हर एक को याद करते हैं। और बाप दादा की सबसे बड़ी विशेषता है, वो परमात्मा का कोई ही है विशेषता होती है, महिमा है कि एक ही समय हम सबको रेस्पॉन्ड कर सकते हैं। तो बाप दादा एक को भी भूलते नहीं हैं। अगर भूले तो उल्हना की माला पहननी पड़े, तो बच्चे उल्हनों की माला पहनाते हैं, बाप विजय माला पहनाते हैं। बहुत होशियार हैं बच्चे। <laughs> बच्चे कंप्लेंट देने में बहुत फास्ट होते हैं। बाप दादा को ही सुनाते हैं, बाप दादा आप हमारा सुनते नहीं हैं, क्योंकि हमारा हिसाब किताब तो है और हमको मालूम भी होना चाहिए कि बाप दादा हमारे हिसाब किताब के बीच में आता नहीं है। सूले को कांटा तो बनता है, एटलीस्ट कांटे को तो हमको फेस करना ही पड़ेगा। मदद लेने में होशियार है और हिम्मत रखने में नंबरवार है। सुना तो बहुत है, अब बाकी क्या करना है? तो बाप दादा कहते हैं बच्चे बहुत होशियार होते हैं, मदद लेते हैं, लेकिन हिम्मत रखने में नंबरवार होते हैं। अब तो सिर्फ मिलन मनाने, मनाते रहना है। जैसे अभी का मिलन संपन्न स्टेज का अनुभव कराता है, ऐसे निरंतर मिलन मनाओ। तो बाप दादा एक युक्ति देता है। जैसे बाप दादा पूछता है बच्चों से कि बच्चे आप ये करेगा, तो हर बच्चा समझता है मैं कर सकता हूँ। बाद में घर जाने के बाद लगता है कि हमने वायदा तो किया बट मुश्किल है। तो बाप दादा कहता है तो मिलन मनाते टाइम हमारी स्टेज अवस्था अलग होती है। तो बाप दादा कहता बच्चे हर सेकंड ऐसे समझो कि मैं बाप दादा से मिलन मना रहा हूँ। सुनने का रिटर्न सदा बाप समान संपन्न स्वरूप में दिखाओ। तो जो बाबा से हमने सुना, बाबा कहता रिटर्न में आप बाप समान संपन्न स्वरूप अपना दिखाओ। बाबा कहता अनेक तड़पती हुई आत्माओं के इंतजार को समाप्त करो। तो यह शब्द बाप दादा ने अनेक बार रिपीट किया है। क्या है? हम हम सोचते हैं संगम युग है, बाबा से मिलन मनाते हैं, आनंद मनाते हैं। <laughs> बट बाबा को मन में क्या होता है कि बहुत दुखी आत्माएँ हैं, उसको भी बाबा कैसे उसके दुख को फिनिश करें। तो बाप दादा कहता है बच्चे आपकी अवस्था पे डिपेंड है, वो कितने जल्दी वो मुक्त होगा। तो बाप दादा क्या कहते हैं, अनेक तड़पती हुई हुई आत्माओं का इंतजार समाप्त करो। वो कैसे समाप्त करेंगे? आप बाप दादा कहता है संपन्न दर्शनी मूर्त बन अनेकों को दर्शन कराओ, तो हम संपन्न बन जाएँगे, तो हम उनको कुछ मदद कर सकेंगे। अब दुख अशांति की अनुभूति अति में जा रही है, उन्हें अपने अंतिम स्टेज द्वारा समाप्त करने का कार्य अति तीव्रता से करो। तो बाबा बाप दादा क्या कहता है, अनेक आत्माएँ दुखी है और अति दुख में जा रहा है, और उस अति दुख को समाप्त करने के लिए बाबा कहता आपका समाप्ति का स्टेज लेके आ जाओ, अंतिम स्टेज का बाप दादा कहता बहुत तीव्रता से प्राप्त करो। मास्टर रचता की स्टेज पर स्थित हो, अपनी रचना के बेहद दुख और अशांति की समस्या को समाप्त करो। दुख हरता सुख करता का पाठ बजाओ। तो बाप दादा कहता बच्चे आप भी दुख हरता सुख करता का पाठ बजाओ। तो यह है अव्यक्त मुरली का रिविजन। तो आप इस साकार मुरली पढ़ते हैं। तो आज है twenty second June two thousand twenty four और आज का साकार मुरली है। बाबा कहता है मीठे बच्चे, यहाँ तुम बदलने के लिए आए हो, तुम्हें आसुरी गुणों को बदल दैवी गुण धारण करने हैं। यह देवता बनने की पढ़ाई है।
मीठे बच्चे, यहाँ तुम बदलने के लिए आए हो। तुम्हें आसुरी गुणों को बदल दैवी गुण धारण करने हैं। यह देवता बनने की पढ़ाई है। प्रश्न है, तुम बच्चे कौन सी पढ़ाई बाप से ही पढ़ते हो? दूसरा कोई पढ़ा नहीं सकता। तुम बच्चे कौन सी पढ़ाई बाप से ही पढ़ते हो? दूसरा कोई पढ़ा नहीं सकता। उत्तर, मनुष्य से देवता बनने की पढ़ाई, अपवित्र से पवित्र बनकर नई दुनिया में जाने की पढ़ाई। एक बाप के सिवाय और कोई भी पढ़ा नहीं सकता। देवता बनने की पढ़ाई है ये, अपवित्र से पवित्र बनने की पढ़ाई। बाप ही सहज ज्ञान और राजयोग की पढ़ाई द्वारा पवित्र प्रवृत्ति मार्ग स्थापन करते हैं। यह है उत्तर। ओम शांति। बाप बैठ बच्चों को समझाते हैं, वास्तव में दोनों ही बाप हैं, एक हद का दूसरा बेहद का। तो ये दोनों बाप मशहूर हैं। हमको तो तीन हैं, अलौकिक बाप भी है, पर दुनिया के हिसाब से दो बाप हैं। यह बाप भी है तो यह बाप भी है, वह बाप भी है तो यह बाप भी है। बेहद का बाप आकर पढ़ाते हैं, तो दोनों बाप का अंतर बाबा समझाते हैं। लौकिक बाप तो ऐसे ही याद आ जाएगा, पारलौकिक बाप भी मेरा बाप है, यह हमारे अंदर में फीलिंग होनी चाहिए। तो राजयोग उसको ही कहते हैं। अपने को आत्मा समझना पहली बात है, दूसरे बात परमात्मा मेरा बाप है। बच्चे जानते हैं हम नई दुनिया सतयुग के लिए पढ़ रहे हैं, ऐसी पढ़ाई कहाँ मिल नहीं सकती। तुम बच्चों ने सत्संग तो बहुत किए हैं, तुम भक्त थे ना, तो कितने सत्संगों में जाते थे, जरूर गुरु किए हुए हैं, शास्त्र अध्ययन किए हुए हैं, परंतु अभी बाप ने आकर जगाया है। बाप कहते हैं अब यह पुरानी दुनिया बदलनी है। अभी मैं तुमको नई दुनिया के लिए पढ़ाता हूँ, तुम्हारा टीचर हूँ, सुप्रीम टीचर है। तो सुप्रीम टीचर की यह पढ़ाई पढ़ने से <clears throat> हमारा पद भी ऊंचा होगा। बाबा क्या बना, आप देवता बनते हो।
तो कोई भी गुरु के लिए टीचर नहीं कहेंगे। स्कूल में टीचर पढ़ाते हैं जिससे ऊंच पद पाते हैं, परंतु वह पढ़ाते हैं यहाँ के लिए। अभी तुम जानते हो हम जो पढ़ाई पढ़ते हैं वह है नई दुनिया के लिए। तो यह पढ़ाई बाबा कहता है यह नई दुनिया के लिए है। गोल्डन एज्ड वर्ल्ड कहा जाता है। यह तो जानते हो कि इस समय आसुरी गुणों को बदल दैवी गुण धारण करने हैं। यहाँ तुम बदलने के लिए आए हो। भक्ति मार्ग में वो पॉसिबल नहीं है। <laughs> बदलना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि बदलने के लिए शक्ति चाहिए। कौन सी शक्ति? परिवर्तन करने की शक्ति। वो तो योग से ही प्राप्त होता है। तो बाप दादा कहते हैं, बाबा कहते हैं, यहाँ तुम बदलने के लिए आए हो। कैरेक्टर की महिमा की जाती है। दुनिया वाले क्या कहते हैं? Character is the destiny. तो कैरेक्टर को बहुत महिमा है। तो देवताओं के आगे जाकर कहते हैं, आप ऐसे हो, हम ऐसे हैं। तुमको अभी एम ऑब्जेक्ट मिली है। भविष्य के लिए बाप नई दुनिया की स्थापना करते हैं और तुमको पढ़ाते भी हैं। तो वो एम ऑब्जेक्ट है, क्या से क्या बनना, ये वो एम ऑब्जेक्ट हमको प्राप्त हुई है। वहाँ तो विकार की बात होती नहीं। तुम रावण पर जीत पाते हो। रावण राज्य में है ही सब विकारी। यथा राजा रानी तथा प्रजा। तो रावण राज्य में विकारी, वहाँ सब पवित्र, ऐसा। अभी तो है पंचायत राज्य, प्रजा प्रजा के प्रजा के ऊपर राज्य है, डेमोक्रेसी। तो बाबा बा, बाबा कहता है ये पंचायती है। उनके पहले राजा रानी का राज्य था, परंतु वह भी पतित थे। उन पतित राजाओं के पास मंदिर भी होते हैं। निर्विकारी देवताओं की पूजा करते थे। तो राजा राजा के पास मंदिर भी होता है, पूजा मंदिर, तो वो भी देवताओं की पूजा करते हैं।
जानते हैं वह देवता पास्ट होकर गए हैं, अभी उनका राज्य है नहीं। देवताओं का राज्य अब नहीं है। बाप आत्माओं को पावन बनाते हैं और याद भी दिलाते हैं कि तुम देवता शरीर वाले थे, तो हम देवता के शरीर में हम ही थे। तुम्हारी आत्मा और शरीर दोनों पवित्र थे। अब फिर से बाप आकर पतित से पावन बनाते हैं, इसलिए तुम यहाँ आए हो। बाबा ऑर्डिनेंस निकालते हैं कि बच्चे काम महाशत्रु हैं, यह तुमको आदि मध्य अंत दुख देते हैं। अभी तुमको गृहस्थ व्यवहार में रहते हुए पावन बनना है। ऐसे नहीं देवी देवता आपस में प्यार नहीं करते होंगे, परंतु वहां विकारी दृष्टि नहीं रहती, निर्विकारी होकर रहते हैं। तो बाबा कहता आपस में प्यार होना यह अलग बात है, बट बाबा कहता वहां विकार की बात नहीं है। तो बाप भी कहते हैं गृहस्थ व्यवहार में रहते कमल फूल समान रहो। अपना भविष्य ऐसा बनाना है जैसे तुम पवित्र जोड़ी थे। तो सतयुग में कैसे हम थे, ऐसे अपनी अवस्था को बनाना है, क्योंकि रिटर्न जर्नी है। हम देवता, क्षत्रिय और वैश्य, वैश्य शूद्र, तो अभी शूद्र बने हैं, तो अभी हमारे अवस्था को भी रिटर्न में लेके जाना है, क्योंकि पुरुषोत्तम बनना है हमें। तो अभी शूद्र, वैश्य, क्षत्रिय, फिर देवता, तो ऐसे हमारे अवस्था को भी बदलते, बदलना है। तो हर एक आत्मा भिन्न नाम रूप लेकर पाठ बजाती आई है। अभी तुम्हारा यह है अंतिम पार्ट, तो ये भी समझना है। तो ये अंतिम जन्म में अंतिम थोड़े दिन बचे हैं हमारा, तो इसमें, इसमें क्या करना चाहते हैं हम, ये हमको डिसाइड करने हैं। <laughs> क्योंकि हमारे सामने बहुत चीजें हैं। एक है हमारे सामने कि हमें भविष्य इक्कीस जन्मों के लिए हमारे भाग्य बनाने का समय भी अभी है, इसको गंवाना नहीं है। तो पवित्रता के लिए बहुत मूंझते हैं कि क्या करें, कैसे कम कंपेनियन होकर रहे। कंपेनियन होकर रहने का अर्थ क्या है?
तो विलायत में जब बूढ़े होते हैं तो फिर कंपेनियन रखने के लिए शादी कर लेते हैं, संभाल के लिए। ऐसे बहुत है जो ब्रह्मचारी हो रहना पसंद करते हैं। सन्यासियों की तो बात अलग है, गृहस्थ में रहने वाले भी बहुत होते हैं जो शादी करना पसंद नहीं करते हैं। शादी करना फिर बाल बच्चे आदि संभालना, ऐसी जाल फैलाए ही फैलाए ही क्यों जो खुद ही फंस पड़े। <laughs> वो कहता है, वो ये वो भी एक जाल जैसा है, शादी कर लिया तो सारे रिश्ता डबल होता है, फिर रिश्तों को संभालना पड़ता है, नहीं तो हमारा आ, फिर कंप्लेंट होगा। तो बाबा कहता फिर वो जाल ही फैलाए क्यों। ऐसे बहुत यहाँ भी आते हैं, चालीस साल हो गए ब्रह्मचारी रहते हैं, इसके बाद क्या शादी करेंगे, क्योंकि टाइम पार हो गया <laughs> शादी का टाइम पार हो गया। तो बाबा कहते हैं इसके बाद क्या शादी करेंगे, स्वतंत्र रहना पसंद करते हैं। तो बाप उनको देख खुश होते हैं। <laughs> ऐसे ऐसे कोई बाबा को मिला तो बाबा खुश होते हैं। ये तो है ही बंधन मुक्त, बाकी रहा शरीर का बंधन, उसमें देह सहित सबको भूलना है, सिर्फ एक बाप को याद करना है। तो बाकी बाबा क्या कहता, इस शरीर को तो भूलना है, देह सहित सर्वधर्मान परित्यजम मामेकम शरणम व्रज। तो देह सहित सबको भूलना है, यहाँ ओनली एक बाप को याद करना है। कोई भी देहधारी क्राइस्ट आदि को याद नहीं करना है। निराकार शिव तो देहधारी नहीं है। बाबा कहता बाबा देहधारी नहीं है, उनका नाम शिव है। शिव के मंदिर भी है, आत्मा को पाठ मिला हुआ है, आत्मा को पाठ मिला हुआ है चौरासी जन्मों का। यह अविनाशी ड्रामा है, इसमें कुछ भी बदली नहीं हो सकता। तुम जानते हो पहले पहले हमारा धर्म कर्म जो श्रेष्ठ था वह अभी भ्रष्ट बन गया है। ऐसे नहीं देवता धर्म ही खत्म है। गाते भी हैं देवताएं सर्वगुण संपन्न थे, लक्ष्मी नारायण दोनों पवित्र थे, पवित्र प्रवृत्ति मार्ग था, अभी अपवित्र प्रवृत्ति मार्ग है। तो प्रवृत्ति मार्ग अपवित्र बन गया। चौरासी जन्मों में भिन्न भिन्न नाम रूप बदलता आया है। तो बाप ने बताया है कि मीठे मीठे बच्चे बच्चों, तुम अपने जन्मों को ही नहीं जानते हो। मैं तुमको चौरासी जन्मों की कहानी सुनाता हूँ। तो चौरासी जन्म में क्या क्या हुआ, कि किस जन्म में क्या कर रहे थे, ये सारी कहानी बाबा हमको सुनाता है। तो जरूर पहले जन्म से लेकर समझाना पड़े। तुम पवित्र थे, अब विकारी बने हो, तो देवताओं के आगे जाकर माथा टेकते हो। क्रिश्चियन लोग क्राइस्ट के आगे, बौद्ध लोग बुद्ध के आगे, सिख लोग गुरु नानक की दरबार के आगे जाकर माथा टेकते हैं। इससे मालूम पड़ता है कि यह किस पंथ के हैं, किसको वो माथा टेकते हैं, उससे उससे हमको मालूम पड़ता कि वो किस पंथ के हैं। तुम्हारे लिए तो कह देते हैं कि यह हिंदू है। आदि सनातन देवी देवता धर्म कहाँ गया, यह किसको पता नहीं। तो हम हमारे लिए कहते हैं हम हिंदू, बट बाबा कहता ये देवी देवता धर्म तो कहाँ गया, प्रायलोप हो गया है। भारत है, भारत में चित्र तो अता बनाए हुए हैं, मनुष्यों की भी अनेक मतें हैं, शिव के भी अनेक नाम रख दिए हैं। असल में उनका एक ही नाम शिव है। ऐसे भी नहीं उसने पुनर्जन्म लिया है तब नाम फिरते जाते हैं। ऐसे नहीं कि अनेक नाम है, एक एक जन्म में हमारा नाम अलग अलग होता। तो परमात्मा का नाम ऐसे नहीं होता, उन पर, आत्मा के ऊपर नाम परमात्मा का ही है, हमारा तो शरीर के ऊपर नाम है, तो जितना जन्म लेंगे उतना नाम है, बट परमात्मा का नाम कर्तव्यवाचक होता है। जितना वो महिमा है उनकी, एक एक महिमा उनके नाम में बदली हो गया। तो बाबा कहता है ऐसे नहीं कि परमात्मा पुनर्जन्म लिया और उसका नाम चेंज हुआ, नहीं। मनुष्य की अनेक मतें हैं तो अनेक नाम रखते हैं। श्रीनाथ द्वारे में जाओ तो वहां भी बैठे तो वही लक्ष्मी नारायण है। जगन्नाथ के मंदिर में भी मूर्ति वही है, नाम भिन्न भिन्न रखे हैं। श्रीनाथ मंदिर, जगन्नाथ मंदिर, तो दोनों में एक ही है, बट नाम अलग है। जब तुम सूर्यवंशी थे तो पूजा आदि नहीं करते थे, तुम सारे विश्व पर राज्य करते थे, सुखी थे। श्रीमत पर श्रेष्ठ राज्य स्थापन किया था।
उसको कहा जाता है सुखधाम। तो एक समय में बाबा ने वो स्थापन किया। और कोई ऐसे नहीं कहेंगे कि हमको बाप पढ़ाते हैं, मनुष्य देवता बनाते हैं, किसी और को यह ख्याल भी नहीं आता। निशानी भी है जरूर उन्हों का ही राज्य था। तो वो क, वो था इस दुनिया में, ये कैसे सिद्ध होता, उनकी निशानियाँ भी हैं। वहाँ किले आदि होते नहीं हैं। किले आदि बनाते हैं सेफ्टी के लिए, यहाँ फोर्ट्स बनाते हैं ना, तो वो ऐसी जगह पर बनाते हैं जहाँ शत्रु को आना मुश्किल हो। बहुत रास्ता उसको, हाँ, वो प्लेन होता है, जैसे पेड़ वो सब नहीं होता। और या और बहुत ऊंचाई पर भी बनाते हैं क्योंकि वहाँ से देखना इजी हो और शत्रु को ऊपर चढ़ना मुश्किल हो। ऐसे ऐसी जगह पर वो लोग किले बनाते हैं। बट देवता देवी देवताओं को वो पॉसिबल, वो कोई अटैक करेगा कुछ होगा ये तो होगा ही नहीं। इन देवी देवताओं के राज्य में किले आदि थे नहीं, दूसरा कोई चढ़ाई करने वाला होता नहीं। अभी तुम जानते हो हम उसी देवी देवता धर्म में ट्रांसफर हो रहे हैं। उसके लिए तुम राजयोग की पढ़ाई पढ़ रहे हो। राजा ही पानी है। भगवान उवाच, हाँ तो बाबा कहता है भगवान उवाच, मैं तुमको राजाओं का राजा बनाता हूँ। अभी तो कोई राजा रानी नहीं है। कोई राजा रानी है तो उसके खिलाफ आ, कुछ कर करके उसको नीचे लाते हैं। <laughs> राजा इसे उसको निकाल देते हैं। कितने लड़ाई झगड़े आदि होते रहते हैं। यह है कलयुग आयरन एज वर्ल्ड। तुम गोल्डन एज में थे, अभी फिर पुरुषोत्तम संगम युग पर खड़े हो। बाप तुमको पहले नंबर में ले जाने आए हैं, सबका कल्याण करते हैं। तुम जानते हो हमारा भी कल्याण होता है। पहले पहले हम जरूर सतयुग में आएँगे। तो इत, इतना कल्याण होता हमारा कि हम 21 जन्म के लिए हमें बादशाही मिलती है। तो बाबा कहता पहले सतयुग में आएँगे, बाकी जो जो धर्म है वह सब शांति धाम में चले जाएँगे। उनका समय आने तक बाकी सारे धर्म वाले शांति धाम चले जाएँगे।
बाप कहते हैं सबको पवित्र भी बनना है। तुम हो ही पवित्र देश के रहने वाले। किसको निर्वाण, जिसको निर्वाण धाम कहा जाता है। वाणी से परे सिर्फ अशरीरी आत्माएँ रहती हैं। इसलिए बाबा शरीर में रहते हैं, हमें अशरीरी होने का अभ्यास करने हैं, ऐसे कहते हैं। बाप तुमको अब वाणी से परे ले जाते हैं। ऐसा तो कोई कह ना सके कि हम तुमको निर्वाण धाम शांति धाम में ले जाता हूँ। उनको मालूम भी नहीं है। वो कई लोग कहते हैं ब्रह्मांड, तो वो उनको मालूम है, बट वो ब्रह्मांड कहाँ उनको नहीं मालूम। वो तो कहते हैं हम ब्रह्म में लीन होंगे। तुम बच्चे जानते हो अभी यह तमो प्रधान दुनिया है, इसमें तुमको स्वाद नहीं आएगा। इसलिए नई दुनिया की स्थापना और पुरानी दुनिया का विनाश करने के लिए भगवान को यहाँ आना पड़ता है। तो बाबा कहता है ये पुरानी दुनिया में कोई स्वाद नहीं है, यहाँ बहुत अन्याय होता है, न्याय होता नहीं। आप कोर्ट में जाओ, कहीं पर भी जाओ, न्याय मिलता नहीं है। शिव जयंती भी यहाँ मनाते हैं, तो क्या तो क्या आकर करते हैं शिव जयंती, यानी परमात्मा आके क्या करता है, कोई बताए? जयंती मनाते हैं तो जरूर आते हैं ना, रथ पर विराजमान होते हैं। उन्होंने फिर वह घोड़े गाड़ी का रथ रथ दिखाया। बाप बैठ बताते हैं कि मैं किस रथ पर सवार होता हूँ, कौन से रथ पर आते हैं। वो लोग नहीं कई कई लोग बैल दिखाया, कई लोग <laughs> रथ दिखाया। तो बाबा कहता है मैं आकर के कहता हूँ मैं कौन से रथ में आता हूँ। तो बाबा तो ब्रह्मा के तन में ही आते हैं। तो बाबा कहता बच्चों को बताता हूँ। तो यह ज्ञान फिर प्रायलोप हो जाता है। इनके चौरासी जन्मों के अंत में बाबा को आना पड़ता है। यह ज्ञान कोई दे ना सके, जो ज्ञान हम सुन रहे हैं वो कोई दे ना सके। तो कई लोग बाहर के लोग हमारे मुरली को ले लिया, लेके अभी तो सोशल मीडिया का जमाना है, तो सबके सामने इसका विश्लेषण करने लगे। और बाबा कहता है कुछ है, उनको समझ में नहीं आया। और ये सोचते जैसे कई कंट्रोवर्शियल पॉइंट्स है, जो पॉइंट्स हमको ही मिलते हैं, बाहर वालों को नहीं मिलते हैं। और कहते हैं ये तो हिंदू धर्म को नाश करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं। तो बाबा कहता है अब हिंदू धर्म है ही नहीं, आदि सनातन देवी देवता धर्म है। वो लोग भी कहते हैं सनातन सनातन धर्म।
बट बाबा कहता उनको कोई समझ में नहीं आता और यह ज्ञान कोई दे भी नहीं सकते हैं। ज्ञान है दिन, भक्ति है रात, नीचे उतरते ही रहते हैं। भक्ति का कितना शो है, कितने कुंभ के मेले फलाने मेले लगते रहते हैं। ऐसे कोई भी नहीं कहता कि अभी तुमको पवित्र बनकर नई दुनिया में जाना है। तो बाप ही बतलाते हैं अभी संगम युग है, तुमको पढ़ाई भी वही मिलती है जो कल पहले मिली थी। मनुष्य देवता बने थे। तो गायन भी है मनुष्य देवता किए करत ना लागी वार। तो डॉट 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 है। तो जरूर बाप ही बनाएँगे ना मनुष्य देवता। कौन बनाएगा? बाप ही बनाएँगे। तुम जानते हो हम अपवित्र गृहस्थ धर्म वाले थे, अब बाप आकर फिर पवित्र प्रवृत्ति मार्ग का बनाते हैं। तुम बहुत ऊंच पद पाते हो, ऊंचते ऊंच बाप कितना ऊंच बनाते हैं। बाप की है श्री श्री अर्थात श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ मत। तो इस मत पर चलने से ही हम श्रेष्ठ बनते हैं। आप देखो पांडव है कौरव है, अभी परमात्मा ने किसी के तरफ से लड़ाई नहीं की, पांडवों को मत दिया कि ऐसे करो वैसे, ऐसे ऐसे करने से हम रावण के ऊपर यानी पाँच विकारों के ऊपर जीत पा सके। तो ऐसे ही हम कौरवों पर जीत पाए हैं पांडवों ने। ओनली उस वो लोग ने श्रीमत को पालन किया। तो ये श्री श्री अर्थात श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ मत, इसके ऊपर कोई मत है ही नहीं। और इस ये सत्य भी है। भगवान को क्या कहते हैं? God is truth. Truth का डेफिनेशन बताओ, नहीं तो ट्रूथ का डेफिनेशन क्या है? तो कोई ट्रूथ है ही नहीं <laughs> इस दुनिया में। तो ट्रूथ बताने वाला एक बाप है, तो इसलिए कहते हैं गॉड is truth. तो हम श्रेष्ठ बनते हैं उसके मत पर चलकर। श्री श्री के अर्थ का किसको पता नहीं है। एक शिव बाबा का ही यह टाइटल है, श्री श्री, यह शिव बाबा का ही टाइटल है। परंतु आप कई लोग आ गया अपने नाम के आगे दशरी लगाते हैं। तो एक शिव बाबा का ही यह टाइटल है, परंतु वह फिर अपने को श्री श्री कह देते हैं। माला फेरी जाती है। तो माला है 108 की, उन्होंने 16,108 की बनाई है, उसमें 8 तो आने ही है, तो 8 तो हर माला में होगा। इतना श्रेष्ठ पुरुषार्थ किया है तो 8 सब माला में आते हैं।
चार जोड़ी और एक बाप। तुम्हारा आठ के नौ है तो चार जोड़ी है लक्ष्मी और नारायण, तो अष्ट रतन में चार जोड़ी है। आठ रतन और नौवा नौवा हूँ मैं। तो शिव बाबा कहता है नाइन्थ वो मैं हूँ फूल। उनको रतन कहते हैं। उनको ऐसा बनाने वाला बाप है। तो आठ रतन कहो, एक सौ आठ कहो, उनको बनाने वाला बाप है। तुम बाप द्वारा पारस बुद्धि बनते हो। हाँ, रंगून में एक तालाब है, कहते हैं उसमें स्नान करने से परियाँ बन जाते हैं। वास्तव में यह है ज्ञान स्नान, जिससे तुम देवता बन जाते हो। हाँ, ऐसे तो कोई तालाब है ही नहीं, नहीं तो सबको उसमें डुबो कर निकाल के फरिश्ता बना देते हैं। अभी सजा तो किसको देने की जरूरत ही नहीं पड़े। तो बाबा कहता है यह है ज्ञान स्नान की बात है। इस ज्ञान स्नान करोगे तो आप देवता बनोगे, यह बाबा कहता है। बाकी वह तो सब है भक्ति मार्ग की बातें हैं। यह तो कभी हो नहीं सकता कि पानी में स्नान करने से परी बन जाए। बाबा कहता है ये तो पॉसिबल ही नहीं है। यह सब है भक्ति मार्ग। थोड़े इल्यूशन में रहते हैं। कोई कहते हैं ऐसे पॉसिबल नहीं है, बस वो उसका जान निकल गए समझो। <laughs> और सब लोग जिस जिसको स- अभी दुनिया डिवाइड हो जाती है दो दो में। कई लोग कहते हैं पॉसिबल नहीं, कई लोग कहते हैं आप कैसे कह सकते हो पॉसिबल नहीं, कब तो हुआ है तब, इसलिए कहते हैं। ऐसे थोड़ा वितंडवाद करते हैं। क्या क्या बातें बना दी है, कुछ भी समझते नहीं है। अभी तुम समझते हो तुम्हारा ही यादगार दिलवाड़ा गुरु शिखर आदि खड़ा है। बाप बहुत ऊंच रहते हैं ना। तुम जानते हो बाप और हम आत्माएँ जहाँ निवास करती हैं वह है मूल वतन, सबसे ऊंच। तो गुरु शिखर है तो सबसे ऊंच तो मूल वतन है बाबा कहता। सूक्ष्म वतन तो केवल साक्षात्कार मात्र है। हाँ, तो आप टेम्पररीली उसको बनाया गया यूज करते हैं, वह कोई दुनिया नहीं है। सूक्ष्म वतन व मूल वतन के लिए यह नहीं कहेंगे कि वर्ल्ड हिस्ट्री रिपीट। वर्ल्ड तो एक ही है।
इस वर्ल्ड की हिस्ट्री रिपीट का रिपीट कहा जाता है। मनुष्य कहते हैं वर्ल्ड में पीस हो, ये नहीं जानते कि आत्मा का स्वधर्म ही शांत है। बाकी जंगल जंगल में थोड़े ही शांत मिल सक शांति मिल सकती है। तुम बच्चों को सुख और सबको शांति मिल जाती है, क्योंकि हम सतयुग में जाते हैं, वहां हमको सुख मिलता। जो भी आते हैं पहले शांति धाम में जाकर सुख धाम में आएंगे। कई कहेंगे हम ज्ञान नहीं ले पिछाड़ी में आएंगे, तो बाकी इतना समय मुक्ति धाम में रहेंगे। तो वो जिस समय नीचे आता है उस समय से पहले बाबा कहता वो मुक्ति धाम में रहेंगे। यह तो अच्छा है, बहुत समय मुक्ति में रहेंगे। यहाँ करके एक दो जन्म पद पाएंगे। वो क्या हुआ, जैसे मच्छर निकलते हैं और मर जाते हैं। बाबा उसको मच्छर से कंपेयर करता है, क्योंकि मच्छर का आयु कितना होता है, दो तीन दिन होता है या चार दिन होते हैं। तो बाबा कहता एक दो जन्म में आने वाले भी मच्छर जैसा है। तो एक जन्म में यहाँ का क्या सुख रखा है, वह तो कोई काम का नहीं रहा। जैसे कि पार्टी नहीं, तुम्हारा पार्ट तो बहुत ऊंच है, तुम्हारे जितना सुख कोई देख ना सके, इसलिए पुरुषार्थ करना चाहिए। तो हमको थ्री बाई फोर पार्ट में सुख मिलता है। तो इसलिए बाबा कहता है आपको अपनी उन्नति का ख्याल रख पुरुषार्थ करना चाहिए। करते भी रहते हैं। कल पहले भी तुमने पुरुषार्थ किया था, अपने पुरुषार्थ अनुसार प्रारब्ध पाई है। पुरुषार्थ बिगर तो प्रारब्ध पा ना सके। पुरुषार्थ जरूर करना है। बाप कहते हैं यह भी ड्रामा बना हुआ है, तुम्हारा भी पुरुषार्थ चल पड़ेगा। ऐसे तो चल ना सके, तुमको पुरुषार्थ तो जरूर करना पड़े। पुरुषार्थ बिगर थोड़े ही कुछ होना है। खांसी आपे ही कैसे ठीक होगी? अगर खांसी आ गया वो ड्रामा में ठीक होगा ऐसे सोचेंगे तो तो वो ठीक नहीं होगा। बाबा कहता दवाई लेने का पुरुषार्थ करना पड़े। कोई कोई ऐसे भी ड्रामा पर बैठ जाते हैं जो ड्रामा में होगा। ऐसे उल्टा ज्ञान बुद्धि में नहीं बिठाना है।
यह भी माया विघ्न डालती है। बच्चे पढ़ाई को ही छोड़ देते हैं। इसको कहा जाता है माया से हार। जो पढ़ाई छोड़ दिया मतलब वो माया से हार गए। तो बाबा कहता है लड़ाई है ना, वह भी जबरदस्त है। <laughs> माया, माया भी जबरदस्त है। कितने भी बड़ा महारथी हो, माया उसको <laughs> उल्टा लटकाती है। तो बाबा कहता है अच्छा, मीठे मीठे सिकेलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों के रूहानी बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार है। पहला पॉइंट है, श्रेष्ठ राज्य स्थापन करने के लिए श्रीमत पर चलकर बाप का मददगार बनना है। जैसे देवताएँ निर्विकारी हैं, ऐसे गृहस्थ में रहते निर्विकारी बनना है। पवित्र प्रवृत्ति बनानी है। दूसरा, ड्रामा की पॉइंट को उल्टे रूप से यूज नहीं करना है। और उल्टे रूप में कैसे यूज करते हैं, जो ड्रामा में है देखा जाएगा। ऐसा ड्रामा कहकर बैठ नहीं जाना है। पढ़ाई पर पूरा ध्यान देना है। पुरुषार्थ से अपने श्रेष्ठ प्रारब्ध बनानी है। यह है धारणा के पॉइंट्स। तो आज का वरदान है, कमल पुष्प का सिंबल बुद्धि में रख अपने को सैंपल समझने वाले न्यारे और प्यारे भव। कमल पुष्प का सिंबल बुद्धि में रख अपने को सैंपल समझने वाले न्यारे और प्यारे भव। प्रवृत्ति में रहने वालों का सिंबल है कमल पुष्प। तो कमल बनो और अमल करो। <laughs> तो बाबा, बाबा कहता है कमल बनो और अमल करो। अगर अमल नहीं करते तो कमल नहीं बन सकते। तो कमल पुष्प का सिंबल बुद्धि में रख स्वयं को सैंपल समझकर चलो। सेवा करते न्यारे और प्यारे बनो। सिर्फ प्यारे नहीं बनना, लेकिन न्यारे बन प्यारे बनना, क्योंकि प्यार कभी लगाव के रूप में बदल जाता है। इसलिए कोई भी सेवा करते न्यारे और प्यारे बनो। लगाव कर, लगाव में नहीं रहो। बाबा कहता जितना प्यारे हो उतना न्यारे भी रहना है।
तो स्लोगन है, स्नेह की छत्रछाया के अंदर माया आ नहीं सकती। स्नेह की छत्रछाया के अंदर माया आ नहीं सकती। तो यह है आज का साकार मुरली। तो आज का अव्यक्त इशारा है, अभी हर कर्म खुशियों में नाचते गाते हुए करो। जैसे स्थूल डांस में सारे शरीर की ड्रिल हो जाती है, भिन्न भिन्न पोज से डांस करते हैं, ऐसे खुशी के डांस में भिन्न भिन्न कर्मों के पोज करो। कभी हाथ से कोई कर्म करते, कभी पाँव से, तो यह काम नहीं करते हो, लेकिन भिन्न भिन्न डांस के पोज करते हो। तो ऐसे समझो कि कर्म नहीं, मैं डांस कर रहा हूँ। तो कर्म योगी बनना अर्थात भिन्न भिन्न प्रकार की खुशी में नाचना, क्योंकि बाबा ने कहा जैसे बैठ के योग करते हो उतना भी, उतना ही अनुभव कर्मयोग करने पे भी होना चाहिए। तो यह है आज का मुरली। ठीक है, ट्वेंटी एट्थ मटारे की सेलिब्रेशंस होगा रिट्रीट पे, तो अगर फ्री हो तो ट्वेंटी एट्थ फ्राइडे हुआ तो नेक्स्ट वीकेंड समझ लो, तो थर्सडे शाम को भी आ सकते हैं, फ्राइडे मॉर्निंग को भी आ सकते हो, और जो रह सकते हैं वो सैटरडे तक भी रह लेना, क्योंकि थोड़ा सा कर्म योगा भी है इधर बाबा के घर में। तो जो फ्री है वो अपना टाइम बना लेना। ठीक है, फ्लायर इस वीक मिल जाएगा। तो नेक्स्ट वीकेंड लॉन्ग वीकेंड है, फ्राइडे छुट्टी होगी, तो फ्राइडे सैटरडे संडे, तो सैटरडे आप वापस जा सकते हो, तो आपको अपना काम के लिए वन एंड हाफ डे रहेगा। ठीक है, एक मिनट बाबा की याद बैठेंगे। ओम शांति।